साथियों नमस्कार। देखिए भाइयों, आज मैं kapsad गांव में हूँ और हमें यहाँ पे एक मेहनती किसान मिले जिन्होंने अब की बार में ट्रंच के गन्ने के लिए प्रयास करा और इन्होंने जो है छत्तीस इंची पर अपना गन्ना लगाया। लेकिन इनके पास में भाइयों भी कोई भी कृषि यंत्र नहीं है। तो मैं थोड़ा सा आपको इनका खेत दिखा दूँ। ये इनका अब की बार तो खैर हवा भी और झाए की बारिश ज़्यादा आई तो ये खेत इनका गिर गया। कई कई बंधाई भी करी हमारे भाई ने, लेकिन खेत रुक नहीं पाया। और सच्चाई यही है कि ट्रेंच जो है बिना कृषि यंत्रों के नहीं कामयाब हो सकता। तो भैया एक बार थोड़ा सा पहले अपना परिचय दो जी।
सभी भाइयों को राम राम।
हाँ जी।
मैं गांव kapsad से हूँ जी।
जी।
और जी मेरा नाम कुलदीप है, सनोप सतपाल।
जी।
हमने जी गन्ना लगाया था ट्रंच से छत्तीस इंच पे।
जी। अच्छा, तो भैया थोड़ा सा ये बताओ कि छत्तीस इंची पे जैसे आपने लेजर सोसाइटी से लाए थे अपने?
जी सोसाइटी से लाए थे।
अच्छा, कितनी गहरी खूड़ निकाल ली इसमें आपने?
गहरा भैया डेढ़ फीट होगा लगभग, डेढ़ फीट था जी।
डेढ़ फुट के आसपास होगा।
अच्छा अच्छा, तो फिर मट्टी नहीं चढ़ पाई, मतलब डेढ़ फुट गहराई तो आपने कर दी।
मट्टी नहीं चढ़ पाई जी, गहराई तो बहुत अच्छी थी, मट्टी नहीं चढ़ा पाई
हाँ हाँ हाँ, मट्टी नहीं चढ़ा पाई। तो एक चीज़ और है भैया, मैं आपको थोड़ा सा बता दूं, इसमें गहराई जो है आप खूड़ के ऊपर से नापते होंगे,
बिना औजारों के कारण मट्टी चढ़ा
जी।
वो वहाँ से नहीं नापनी चाहिए। डेढ़ फुट तो बहुत गहरी बैठ जा, एक फुट ही हो जा, ज़मीन के लेवल से नापा है
ज़मीन के लेवल से।
हम तो ऊपर से नाप पाए
ना, ऊपर से नहीं नापती जमीन। जो आपका खेत जुता पड़ा ना, वहाँ से अगर नाप के देखोगे तो एक फुट गहराई बहुत होती है, इससे ज़्यादा गहराई मत करियो,
तो वो एक फुट के आसपास
जी।
लेकिन नपाई वहाँ से होनी चाहिए। तो जी अब इसमें आपका क्या विचार है, जैसे आपने ट्रेंच का बोया तो क्या अनुभव करा इसमें?
एक भी बहुत अच्छा हुआ जी।
जी।
और अब की बार ट्रैक्टर भी ला रहे और अब की बार फिर दोबारा से बोएंगे।
जी।
और आपका जितना भी है पंद्रह बीघा खेती जी हमारे पे, पंद्रह के पंद्रह में ट्रंच से करना करेंगे पाँच फीट पे जी।
अच्छा अच्छा, आपका सारा बढ़ाओगे आपका? जी जी। जी जी। अच्छा, पाँच फीट बोओगे। तो ट्रैक्टर कौन सा बताया जी आपने?
स्वराज ला रहे जी एक्सएम ऑर्चर्ड सात सौ चौबीस।
अच्छा अच्छा अच्छा, स्वराज का, बहुत बढ़िया। स्वराज तो बहुत बढ़िया ट्रैक्टर है। अपने सारे कृषि यंत्र ले आओगे तो देखो एक साइड बिजनेस भी हो जाएगा अपने पास।
हाँ जी, सब कुछ लेकर आएंगे
तो जैसे आपके पंद्रह बीघे है, तो जो और किसान भाई है आपके अड़ोस पड़ोस में गांव के हिरसा मिरसी सब बोएंगे, क्योंकि लाभ है इसमें फिर।
हाँ जी। हाँ सब करेंगे जी। और साथ में एक दो साथी और हैं मेरे, उनको भी करवाएंगे।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे जी, एक साइड बिजनेस भी मिल जाएगा आपको इसके साथ साथ में। तो इसमें भैया थोड़ी सी अपनी लागत और बताओ, जैसे आपने अड़तीस वैरायटी है ना जी?
लागत तो जी मेरा गांव में इस बात का चर्चा है, मैं बहुत ही कम खर्चे पे अपनी खेती करूँ।
जी। जी। अच्छा अच्छा, तो फिर भी आपने क्या लागत लगाई थोड़ा सा इसमें बताओ जी, बुआई के टाइम पे अपना क्या लगाया?
बुआई के टाइम पे इसमें फंगिसाइड लगाया, कीटनाशक तो बाद में लगा, और हम वेस्ट डिकम्पोजर से खेती अपनी करें ज़्यादा,
जी। जी। अच्छा अच्छा, तो
ये वेस्ट डिकम्पोजर के लिए ना वैसे भी तैयार कर रखे गौमूत्र के लिए भी।
जैविक विधि से करते हैं जी खेती ज़्यादा।
अच्छा, देखिए भाइयों, अच्छा डिकम्पोजर द्वारा था ये।
इसमें वेस्ट डिकम्पोजर द्वारा गोम।
बहुत बढ़िया जी इसमें। तो यो अपना आपने बना रखी है अपने।
हाँ जी।
अच्छा अच्छा।
इसी से घोल तैयार करें और नाली है साथ में पानी करते हैं तभी डालते हैं।
जी जी जी। अच्छा अच्छा ट्वेल्व का पानी जी।
जी।
देखिए भाइयों, मैं अभी आपको इनका देखिए भाइयों, मैं इनका अभी भैया जी का गन्ना दिखा दूँ। बहुत ही बढ़िया मेहनत इन्होंने कर रखी और गन्ने में मज़ा आ रहा बिल्कुल। ये देख सकते हैं आप, हाय।
और प्लस में सह फसली खेती हो गई जी।
अच्छा आपका सह फसली भी लोगे?
हमने सरसों करी थी जिसमें भी अट्ठाईस हज़ार रुपये की हमारी सरसों इसमें निकल गई।
अच्छा सरसों बोई थी? अच्छी अच्छा। कितने बीघा खेत है?
जो जी साढ़े तीन बीघे खेत है तीन बीघे लगभग।
अच्छा अच्छा। तो आपने सब्ज़ी बोई थी?
असोज की जी।
अच्छा अच्छा। तो गन्ना ऊपर का बोया था या पूरा साफ़ होती?
गन्ना ऊपर का बोया था नीचे से दो फुट गन्ना छोड़ के।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। सही है, बिल्कुल। अड़तीस के लिए ज़रूरी हो गया क्योंकि इसमें रेड रोड और बीमारी ज़्यादा बढ़ गई।
ज़्यादा आ रही जी।
हाँ बिल्कुल सही कह रही। और गन्ने की एक बार पीछे मेड्डे पे को हाथ करियो जी एक बार ऊपर को। देखिए भाइयों, मैं दिखा दूँ आपको, बहुत ही ज़बरदस्त इनका गन्ना है। भाई वाह, हाइट तो हो रही जी कम से कम बिना बारह तेरह फुट तो गन्ना हो।
और अभी तो फरवरी में डलेगा अभी तो और भी पड़ेगा।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, सही कह रहे जी। तो देखिए भाइयों, कितना अच्छा भाई है जी का प्रयास। और ये हमारे भाई हमारी वीडियो देखते हैं, इनके थ्रू हम आए हैं आज, इनका फ़ोन आया था मेरे पास में।
नमस्कार भाइयों,
हाँ जी भैया, थोड़ा सा एक बार अपना परिचय दो जी।
मेरा नाम विजेंद्र सिंह है और बृजनाथपुर शुगर मिल में मैं एज ए पेमेंट क्लर्क कार्यरत हूँ।
जी जी। अच्छा अच्छा।
आज राहुल भाई ने फ़ोन किया, चले आपके यहाँ पर आना है।
जी जी।
आइए, आपको मोस्ट welcome है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो मैं इनका भाई का गन्ना दिखाया इन्हें, आप खुद देख सकते हो जैसे कि भाई बता रहे हैं।
जी जी। जी जी। तो भैया पहले वीडियो आप वैसे ही यूट्यूब पे पा गया किसने चैनल?
नहीं, यूट्यूब में मैं आपकी वीडियो काफ़ी देखता हूँ, पसंद आती है बहुत ज़्यादा।
अच्छा अच्छा। बिल्कुल बिल्कुल, सही सही सही।
मुझे परिवार वाले कहते हैं कि चौबीस घंटे का फ़ोन में बढ़ा रहा है, मगर भाई राहुल भाई देख रहा हूँ।
अच्छा चलो चलो, ठीक। देखिए भाइयों, कितना अच्छा प्रयास हमारे भाई के द्वारा, और अब की बार जैसे कि बता रहे हैं, और सारे कृषि यंत्र बनाएँगे और अपने गाँव में जो है कम से कम ना ट्रेंच का बहुत बोएँगे जब कृषि यंत्र हो जाएँगे।
हाँ जी।
ट्रंच का बहुत भाव है। हमारे यहाँ क्या कमी है कि हमारे यहाँ संसाधन नहीं है, जिसके कारण से अभी आप ये देख लो, अगर इसमें मिट्टी चढ़ी होती ना तो ये गन्ना अगर तिरछा जहाँ पर हो रहा वो नहीं होता, बंधाई नहीं करनी पड़ती पहली बात तो, बंधाई नहीं होती, गहरी बुआई होती है।
हाँ जी। हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही कर। तो ये खेत बिल्कुल सही करे। नहीं, बंधाई नहीं करनी पड़ती। हाँ बिल्कुल सही करे जी। ट्रेंच का फ़ायदा ये है, गहरी बुआई और मिट्टी अगर सही चढ़ गई तो देखो बंधाई में दस कुंटल गन्ना भाग जा।
हम्म,
हाँ जी।
दस क्विंटल गन्ना भग जाए बिल्कुल।
बिल्कुल सच्चा ही है।
दूसरा बंधाई में जितना खर्चा हुआ उतना तो हमारा फिर वैसे बच जाना।
हाँ जी हाँ जी। ट्रेंच का मतलब ये है गहरे खोड़बू है, मट्टी अच्छी चढ़े और बंधाई ना करवानी पड़े, किसान को बचत भी तो ज़रूरी ना।
गहरे खड़बू बिल्कुल।
तो जी जी।
और एक चीज़ का और फ़ायदा देखा मैंने, मैंने भी थोड़ा सा गन्ना लगाया था असोज में ही, इनको देख के ही मगर मैं भी देख लूँ क्या इसमें औसत है।
जी। जी जी। जी। हाँ जी हाँ जी।
गन्ना कम लागत का होगा, आपने हाइट बढ़िया होगी और दूसरा नीरोगा ज़्यादा होगा।
जी। जी। बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे जी।
आप मार्च में बो, अप्रैल में बो, मई में बो, उसके अपेक्षा बहुत ज़्यादा बढ़िया करना होता है असोज का गन्ना।
जी। असोज जी हाँ बिल्कुल।
सह फसली करो जी सह फसली में फ़ायदा हो।
सह फसली
बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे जी, क्योंकि ज़मीन तो देखो कम रहेगी किसानों पे, सह फ़सल लेने में दिक्कत भी कुछ नहीं, और सरसों की फ़सल बहुत बढ़िया हो रही है।
सह फसली
सरसों करो जी प्याज की खेती साथ में ले सकते हो प्याज बहुत अच्छी होगी।
सरसों की फसल बहुत बढ़िया होती है,
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, देखो करने वाले के लिए कुछ दिक्कत नहीं है, कुछ भी कर सके।
कुछ भी पता नहीं।
तो भाइयों अगर जी जी बताओ जी।
किसान भाइयों को एक संदेश देना चाह रहा जी मैं, जो हमारे सभी छोटे बड़े किसान हैं, ट्रेंच ज़्यादा ना करके अगर जिसने कभी ना करी हो थोड़ा करके देखे बीघा दो बीघा, उसका अपना आप ही मन करेगा गन्ना ट्रेंच करने के
जी जी। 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 जी जी।
एक बार करके ज़रूर देखें।
बिल्कुल बिल्कुल।
एक बार ज़रूर देखे।
बिल्कुल बिल्कुल। देखो करना चाहिए कुछ बदलाव भी करना चाहिए लगातार इतने दिन से बोते आ रहे। और ट्रंच की एक जानकारी मैं आपको भैया जी और दे दूँ। इसमें देखो हमारी ज़मीन को भी रेस्ट मिलता है जो बीच में है। लगातार सबसे बड़ा फ़ायदा तो इसका ये भी है। ट्रंच को अभी समझ नहीं पा रहे लोग ऐसे समझेंगे जैसे हम वीडियो बना रहे हैं बहुत जागरूक किसान हमें मिल रहे हैं एक से एक। तो तो भाइयों अगर जानकारी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना वीडियो को शेयर करना। नमस्कार।